बारा चीपा बड़ोद उपखंडेवं तहसीर छेत्र के ग्राम पंच्याद अजनावर ग्राम पंच्याद के गाउं की दश्या बर साथ आने से पहले ही बद से बत्तर हो गई है जिसका खामियाजा भुगतान पड़ रहा है उन छोटे छोटे नौनेहालों को जिन्होंने अभी ढ़ंग से बोलना और चलना भी नहीं सीखा है जो अभी ये तक नहीं जानते की सरकार क्या होती नौनेहालों को जब इस समुद्री जैसे रास्ते को उठते परते पार कर स्कूल जाते वक्त बहुत मुश्किलों का सफर तै करना पड़ता है उस समय देखने वाले रहगीर भी चकित रह जाते हैं लेकिन जन प्रतिनिधियों और संबंदित विभागी अधिकारियों के कानों में जून तक नहीं रेंगती आखिरकार क्यों नहीं हो रहा विकास जैसे दावे जन प्रतिनिधियों द्वारा चुनावों क समय किये जाते हैं विदावे पूरे क्यों नहीं किये जाते वहा निवास करने वाले गरीब परिवारों के बच्चे गाउं के ही सरकारी स्कूल में पढ़ते हैं और कई लोगों ने मिलकर मनोज जारवाल को ये समस्या बताई तो जारवाल ने आश्वासन दिया कि जल्द ही चेत्रिय जन प्रतिनिधी और अधिकारियों से बात कर इस समस्या का समाधान करवाया जाएगा